ओम नमाशिवाय जेश्ट मास मंगलवार अमावस्या तिथी साम 5 बज कर 25 मिनट तक लगी रहेगी तत पस्चाद प्रतिपदा तिथी रारम हो जाएगी चंद्रमा आज दिन भर साम 4 बजे तक भड़ी नक्षतर में चलते रहेंगे तत पस्चाद क्रितिका नक्षतर प्रारम हो जाएगा क्रितिका नक्षतर के नक्षतर स्वामी सूर्देव हैं आज के जन में जातक सुंदर तेजस्वी प्रसिद्धी पाने वाले विद्वान पुछ अधिकारी और विद्या के धनी होते हैं ये उदार हिर्देवाले, सामाजिक क्रिया कलापों में रूची रखने वाले, अतिति सतकार में कुषल और प्रभावशाली रक्तित्य के स्वामी होते हैं ऐसे जातक रचनात्मा कारियों में ब्यस्त रहने वाले, शेयर वा सटे बाजी में गुची रखने वाले, कला एवं विज्ञान के कारे ब्यावसाओं से संबंध रखते हैं, कला अभिनाय और राजनीती के छेतर में भी प्रगति करते देखा गया है, यदि सहयोगी लगन रह मंगल, शुक्र और सूरी की इस्थिती अनकूल रही तो पूर सफल होंगे, चंद्रमा आज दिन भर दोपर साड़े चार बजे तक मेश रासी में चलते रहेंगे, तत पस्चात ब्रिश रासी प्रारम हो जाएगी, सूरी आज अपनी उच रासी से निकल कर ब्रिश रासी मे प्रवेश कर चुके हैं और मंगल के नक्षत्र में चल रहे हैं, धैनिक जीवन में इन ग्रहों के रासी परिवर्तन का प्रत्यक जातकों पर उनके कारकों की अनुसार मिला जुला प्रभाव पढ़ता रहेगा, ध्यान देने योग के बात यह है कि मंगल केतु की यूती मकर रासी में चल रहे हैं, और परस्पर मंगल और राहू की द्रिष्टी भी एक दूसरे के उपर पढ़ने से और प्रत्यासित घटनाय संभावित हैं, इनका भी धैनिक जीवन में प्रत्यक जातकों पर अपने कारकों की अनुसार प्रभाव पढ़ता रहेगा, मेश रासी के जातकों के आत्मिश्वास में ब्रिध्धी होगी और कारे छमता बढ़ी रहेगी, सूरे के ब्रिष रासी में प्रवेश करने से वाणी की तेजस्विता में ब्रिध्धी होगी और धन लाव प्रचुर मातरा में संभावित हैं, नई कारी और जनाव के लिए आपका उत्साह और आत्म दिश्वास बना रहेगा मगर चंद्रमा और बुद्ध की यूती से कारेश्षत की निरंतरता बाधित हो सकती है और एक ही काम के प्रती बार बार प्रयास करना पड़ सकता है पिता के साथ बैचारिक, मद्भेत, संभावित है साजेदारी लावदायक रहेगी और सासन सत्ता बाधिकारियों का सहीयोग बना रहेगा बिद्ध्याथियों के लिए आज का दिन अच्छा है अध्यान अध्यापन में सफलता मिलेगी और प्रयास सार्तक होंगे बिद्ध्याथियों के जातकों के कारेश्यत में रुकावट की संभावना बनती है मगर उत्साह और सकारात्मा पुर्जा बरकरार रहेगी आपके इच्छानुसार कार्योजनाओं के संभन होने में सोड़ा समय नहीं कार्योजनाओं के प्रस्ताव लागू होने में बिलंब की संभावना बनती है मगर शाम तक राहत महसूस होगी और साजेदारी के कामों में मदद मिलेगी पिता के स्वास्त के प्रती चिंता संभावित है सासन सत्ताव अभिकारियों का सहयोग मिलता रहेगा विद्याथियों के लिए आज का दिन सामान रहेगा अध्यान अध्यापन में अभ्यास जारी रखें मिथुन डासी के जातकों के नीजी वा संतान संबंधी मामलों में निवेश की संभावना बनती है कारिशित में रचनात्मक सक्रियता बनी रहेगी और साजे दारी के कामों में लाब संभाव है नई कारियोजिनाव और नीजी निवेश के लिए समय अनकूल है सासन सब्ता वाधिकारियों की पेरणा मिलती रहेगी पारिवारिक ताल मेल बना रहेगा नीजी संबन प्रगाड होंगे और कोमल भावनाएं दुर्षित होंगी वैवाहिक प्रस्तावों में सफलता मिलेगी विद्याथियों के लिए आज का दिन अनकूल रहेगा सफलता मिलती जाएगी प्रगति के मार्ग प्रसस्त होंगे नई कार्योजिनाओं के लाहगायक प्रस्ताव सामने आएंगे और यथा संब्व आप उन्हें लागू भी कर सकते हैं पारिवारिक दायित की पूर्ती में आर्थिक निवेश संब्व है स्वास संबंधी जटिलताओं पर भ्यान रखना चाहिए पारिवारिक तालमेल में कमी और संतान संबंधी चिंता संभावित है हाला कि बुजुर्गों का सहयोग और अधिकारियों की प्रिरणा मिलती रहेगी और आर्थिक लाव की इस्थिती मन मुताविक बनी रहेगी बिद्यार्थियों के लिए आज का दिन मेहनत वाला होगा सिक्षा प्रतियोगिता में अभ्यास जारी रखे हो सिंग राषि के जातकों के लिए सूरे का ब्रिट राषि में जाना कारेक्षेतर सहयोग लाई रखेगा और उत्थान की मानसिक्ता बनी रहेगी राचनापना प्रयास आर्थक होंगे सरकारी कामों में भी सहयोग मिलेगा और प्रभाव में ब्रिध्धी होगी नई कारियोजनाओं के प्रस्ताव सामने आएंगे और आर्थिक लावमन मुताविक बना रहेगा गुद्ध चंद्रमा की यूटी से आपके काम के पहल करने की प्रभृत्ती में कमी आएगी द्याथियों के लिए आज का दिन सहयोगी रहेगा अध्यान अध्यापन में सफलता की उमीद बनती है कन्या राशि के जातकों को आर्थिक और ब्यावसाइक छेतर में मदद मिलेगी और भाग विवस काम अच्छे होंगे नीजी सम्मंधों में निकटता आएगी और पारिवारिक सुख सोहर्ध में ब्रिध्धी होगी अध्याथियों के लिए आज का दिन सामानी रहेगा अध्यान अध्यापन में प्रयास जारी रखें तुला राशि वाले जातकों के दिढ़ हिच्छा सक्ती और आत्मिश्वास में ब्रिध्धी होगी कारे च्छेत में विकास होगा और नई कार्योजनाएं सफल होगी साजेदारी लावडायक रहेगी और नए निवेश का योग बनता है संबन्हित मामलों में छुटी यात्ता यात्रवास की खुटी संभालों सुक्र कराशी परिवर्तन आपके भागे भाव में आना स्वास संबन्दी या निकूलता का संकेत देता है सासन सत्ता वो अधिकारियों का सहयोग बना रहेगा नेजे संबन्दों में निकरता आएगी और स्वास संबन्दी आवसक सावधानी अभी रखनी चाहिए विद्याखियों के प्रयास सार्थक होंगे अध्यान अध्यापन में सफलता मिल सकती है ग्रिष्चे कराशी के र्यातकों के लिए कारेच्षेतर में बिस्तार होगा और अधिकारियों का सहयोग बरकरार रहेगा नई कार योजिनाव में प्रतिनिध्यत्र करने का मौका मिलेगा और लाहुदायक प्रस्ता और सार्थक होंगे आर्थिक मामलों में आज का दिन सामान रहेगा हाला कि आपका उत्साह और दिड़ इच्छा सक्ती बनी रहेगी मगर काम करने में और संतुष्टी महसूस होगी वैवाहिक मामलों के लिए साम का समय अनुकूल रहेगा विद्यातियों को सफलता मिल सकती है अध्यान अध्यापन में निरंतर अभ्यास जारी रखे धनुराशे के जात्कों के लिए स्वास संबन्दी सावधानी रखनी चाहिए ब्यर्थ की यात्राएं और विचारों में मत्भेद का संकेत मिलता है हाला कि आपके प्रयास और दिड़ इच्छा सकती बरकरार रहेगी और कारे छेतर में मन लगेगा आथिक वक्ष मजबूत रहेगा मगर वाद विवाद और उल्जाव की स्थितियों से बचना चाहिए सुर्य और चंद्रमा की यूती छठे भाव में नकारात्मक विचारों को जन्म देगी परिस्थितियों के अनुसार सामंज से बिठा कर आज के दिन चलना चाहिए विध्याथियों के लिए आज का दिन अच्छा है सिक्षा प्रत योगिता में सफलता संभावित है हलाकि आपकी राशी पर मंगल का होना प्रभावशाली बनाता है और नत्रित करने की छमता देता है मगर सुक्र का छठने घर में जाना उत्साह और कारी उर्जा में कमी का संखेत देता है हलाकि कारे छठकी निगंतर का बनी रहेगी और काम का आज चारू धं से चलता रहेगा और नई कारियोजनाव में अभिकारियों का सहीयोग मिलता रहेगा संतान संबंदी सुक्समाचार मिल सकता है बिद्याखियों के लिए आज का दिन सफलता दायक सिद्ध होगा और प्रया सार्थत होंगे कुम राशी के जातकों के लिए नीजी सुक्सु विधाओं में विद्धी होगी और आवसक संसाधनों में नीवेश का योग बनता है कारिछेत में चल रही जिम्मेदारी का निर्भान होता रहेगा और नई कारियोजनाओं में अधिकारियों का सहियोग कायम रहेगा धन संबंदी मामलों में आज का दिन सामाने रहेगा समयान उसार लावदायक प्रस्ताव आते रहेगे साजे दारी लाव दायक रहेगी दिद्याथियों के लिए आज का दिन सामाने रहेगा सिच्छा प्रप्योगिता में सफलता संभावित है और वैवाहिक मामनों के लिए आज का दिन अनकूल रहेगा मीन राशी के जातकों के लिए द्रीड इच्छा सक्ती बढ़ी रहेगी और रचनात्मक प्रयासों का दौर जारी रहेगा कारे छेत के निरंतरता बनी रहेगी और आथिक लाव में सहयोग मिलेगा उच्छ का मंगर रुकते हुए कामों को और धन संबंधी मामलों में उपलब्धी का संकेप देता है मगर स्वास संबंधी जटिलताओं पर भी ध्यान देना चाहिए संतान संervंधी चिंता में कमी आएगी और विध्यातियों के लिए आज का दिन उत्साह जनक रहेगा उच्छा प्रतियोगिता में अभ्यास जारी रखे है और वैवाहिक मामलों के लिए आज का दिन अनकूल रहेगा आज के लिए बस इतना ही कल फिर में लेंगे मुम नमस्तु बाहिए